हर बार की तरह अब की बार भी आप लोगों के लिए कुछ नाया लाया हूँ आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे 50 फूल फॉर्म जो आप लोगों को कहीं नहीं यूट्यूब पे मिलेगा तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो के लास्ट में आप लोगों के साथ एक ऐसा फूल फॉर्म सेयर करूंगा जो बड़े बड़े को कन्फ्यूज करके रख देता है तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब AAC का फूल फॉर्म होता है Advanced Audio Coding Next ABI Application Binary Interface Next ABR Available Bit Rate Next ASP Application Service Provider या Active Service Page तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट फॉल फॉर्म को देख लेते हैं ATA Advanced Technology Attachment नेक्स्ट फॉल फॉर्म देखने से पहले अगर आप लोग अभी तक MA Education King को सब्सक्राइब नहीं किया है सुझोगा हमसे आप जरूर सेजर कीजिए तो चलिए अब हम लोग Next फॉल फॉर्म की ओर बरते हैं API Application Programming Interface Next ABI Audio Video Interled Next ARPANET इसको ARPANET बोला जाता है और इसका फॉल फॉर्म होता है Advanced Research Project Agency Network किया एक और्गनाइजेशन है ARPANET जिसने की इंटरनेट को डवलप किया था तो चलिए हम लोग Next फॉल फॉर्म को देख लेते हैं AWT Avastat Window Toolkit Next APCI Application Layer Protocol Control Information Next BAL Basic Assembly Language Next BER Bit Error Rate Next BFD Binary File Descriptor Next BGP Border Gateway Protocol आप लोग को इसमें confuse नहीं होना है ये BGP है BJP नहीं है तो आप लोग इसमें जड़ा सा धियान रखियेगा कि ये BJP कोई पाटी नहीं है ये BGP है Border Gateway Protocol तो इसको याद रखना है Next Basic बार-बार लेंग्वेज में आप लोग ये यूज करते है बट आज आप लोग Basic का Full Form में जान लिज़े कि Basic का Full Form क्या होता है तो Basic का Full Form होता है Beginner All-Purpose Symbolic Instruction Code Next BCD Binary Coded Decimal Next BIOS इसको BIOS भी बोला जाता है Basic Input Output System Next BPS Bits Per Second Next BLOB Binary Large Object Next BW Band Width आगे और भी ज़्यादा Interesting आप लोगों के लिए Full Form आने वाला है तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक जरूर बने रहे हैं वीडियो के लास्ट में कुछ खास टिप्स आप लोगों के साथ सेर करने वाला हूं तो चलिए Next Full Form को भी देख लेते हैं CDMA Code Division Multiple Axis Next CG Computer Graphics Next CGA Color Graphics Area Next CC C Compiler और Carbon Copy तो चलिए अब हम लोग Next Full Form को देख लेते हैं CDRW Compact Dix Rewriterable Next DAT Digital Audio Tap ये Full Form बहुत ज़्यादा आज कल पूछा जाता है Next DCC Direct Client to Client Next DDR Double Data Rate Next DES Data Encryption Standard Next DAO Data Access Objects अब हम लोग अभी तक 30 देखे हैं और 20 बचा हुआ है वीडियो में आप लोग बने रही हैं तो चलिए Next Full Form को भी देखी ही लेते हैं Next DBMS Database Management System Next DFD Data Follow Diagram Next EST Electro Aesthetic Discharge Next EBCDIC Extended Binary Coded Decimal Interchange Code बढ़ा है बट आप लोग को याद रखना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा useful है बहुत सारे एक्जाम में ये पूछा जा चुका है तो चलिए अब हम लोग Next Full Form को भी देख लेते हैं Next EOF Ind of File Next EOL Ind of Line Next ECU Extended Unix Code Next FXP File Exchange Protocol Next FS File System Next FDC Floppy Dix Controller Next FDD Floppy Dix Drive Next FIFO First In First Out Next GPRS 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 बहुत अजगल सुने होंगे तो आज इसका Full Form भी देख लीजिए कि क्या होता है इसका Full Form होता है General Packet Radio Service Next GPU Graphics Processing Unit Next GUI Graphical User Interface अब वीडियो के लास्ट में आ गया है हम लोग और वो वो Full Form आप लोगों को अब मैं से एर करने के लिए जा रहा हूं GB GIGABYT एक यह होता है और GB GIGABYT इस दोनों में आप लोग देख सकते हैं यहां पर कि B यहां पर केपिटल में लिया गया है और यहां पर B एसमॉल में लिया गया है अगर B आपका केपिटल में रहे तो GB का आपको फूल फॉर्म हो जाएगा GIGABYT और G जब आपका एसमॉल में रहे तो उसका फूल फॉर्म हो जाएगा GIGABYT याद रखिएगा कि दोनों में डिफरेंस क्या है यह बड़े-बड़े को कनफ्यूज कर देता है तो आप लोग भी यह गलती कभी भी नहीं कीजेगा और अगर आप लोग सभी फूल फॉर्म का PDF डाउनलोड कर निकले चाहते हैं